Hey guys, welcome back to the ScreenSavvy. आज मैं एक्सप्लेन करने वाली हूँ Kalki मूवी को। ये तो सेम हॉलीवुड वाली फीलिंग दिला रही है, ब्लॉकबस्टर है मूवी, इसको मिस करने की गलती मत करना। अभी बिना टाइम वेस्ट किए सीधा स्टोरी पर लेके चलती हूँ। तो स्टार्टिंग महाभारत के टाइम से होती है। यहाँ चारों साइड लाशें पड़ी हुई थी। दूसरी साइड अभिमन्यु की मोम अपने बेटे की डेथ के सदमे में है, पर फिर एक लेडी उन्हें बताती है कि पांडवों का वंश अभी भी खत्म नहीं हुआ है, उनका अंश आज भी इनके गर्भ में है। पर तभी आसमान से एक तीर आकर उस अंश को भी खत्म कर देता है। ये तीर अश्वत्थामा ने चलाया था। अभी कृष्णा अश्वत्थामा को उसी युद्ध भूमि में पनिश करने आते हैं। अश्वत्थामा तो रेडी था मरने के लिए। अब महाभारत के युद्ध के बाद बचा ही कौन था? तो कृष्णा ने अश्वत्थामा को बताया कि मृत्यु इसकी सजा नहीं होगी, मृत्यु के लिए तो ये युगों तक तड़पेगा। फ्यूचर में एक टाइम ऐसा आएगा जब धरती से जीवन खत्म होने वाला होगा, गंगा नदी सूख चुकी होगी, तब बुराई का अंत करने कृष्णा अगेन जन्म लेंगे। अश्वत्थामा को उस टाइम तक यही पृथ्वी पर रहना होगा। तब अश्वत्थामा कृष्ण के अवतार को सेफली जन्म लेने तक सेव रखेगा। ये है अश्वत्थामा की सजा। फिर कृष्णा ने अश्वत्थामा के शीश की मणि को निकाल दिया। राइट टाइम आने पर वो मणि अश्वत्थामा को ढूंढते हुए खुद आ जाएगी। अब मूवी 2898 AD में पहुंच गई। यहाँ सुप्रीम यस्किन का राज है। ये राक्षस 200 सालों से जिंदा है। इसने धरती पर जीवन ऑलमोस्ट खत्म ही कर दिया है। नेचर की जितनी भी अच्छी चीजें हैं उन सभी को अपना एक रिजर्व्ड एरिया कॉम्प्लेक्स बनाकर अंदर बंद कर लिया है। सी, एनिमल्स, वाटर, ट्री, सब कुछ, बाहर कुछ भी नहीं बचा। कॉम्प्लेक्स के अगेंस्ट कुछ रिबेल्स का ग्रुप आज भी है जो गॉड में बिलीव करता है और पुराणों में लिखी बातों पर ट्रस्ट करता है कि गॉड अगेन जन्म लेंगे। इन्हें बस वो माँ ढूंढनी है और उसको सेफ रखना होगा। इन रिबेल्स की भी अपनी अलग दुनिया है, सिम्बाला, जहाँ ये यस्किन से छिप कर रह रहे हैं। अभी एक रिबेल रूमी आसमान में एक तारे को देखकर समझ गया है कि नक्षत्र कुछ इशारा कर रहे हैं, गॉड आने ही वाले हैं, इन्हें जल्दी से उस माँ को ढूंढना होगा। इसलिए ये रिबेल काशी, जो कि धरती पर लास्ट सिटी बची हुई है, वहाँ अपने दोस्तों के पास आया है। इनको दिव्या मिली है, ये माँ बनने वाली है। रोमी के पास वो अश्वत्थामा वाली मणि है। ये उस मणि को माँ के स्टमक के पास लाता है। अगर ये मणि चमका तो मतलब गर्भ में गॉड ही है, पर मणि नहीं चमकता। गाइस, यस्किन ने ह्यूमंस को खाने के लिए भी एनिमल्स जैसा बना दिया था, क्योंकि वे लोग भूख से मर रहे थे और गर्ल्स को ऑब्जेक्ट जैसे ट्रीट किया जा रहा है। ये गर्ल्स को फर्टाइल मशीन के जैसे समझता है और पैसों में खरीदता है। तो अभी कोई भी लड़की या बच्ची जो माँ बन सकती है वो सेफ नहीं है। ऐसे में दिव्या का माँ बनना बहुत बड़ी बात है। यहाँ इनके साथ एक राया नाम की लड़की भी है जो अपनी आइडेंटिटी छिपाकर बॉय बनी हुई है। तभी यस्किन के गुंडों ने इन पर अटैक कर दिया। इस फाइट में अश्वत्थामा वाली मणि राया के पास आ गई और रूमी और दिव्या पकड़े जा चुके हैं।
जबकि कुछ रिबेल्स भाग पाए। इनको कमांडर मानस के पास ले जाया गया। ये रोमी और दिव्या को टॉर्चर करके सिम्बाला का एड्रेस निकलवाना चाहता है। दोनों ने ही अपनी जान दे दी, पर सिम्बाला का एड्रेस नहीं बताया। अब कमांडर उस भागे हुए रिबेल को पकड़ने को इनाम अनाउंस कर देता है, तो सभी बाउंटी हंटर्स उस रिबेल को पकड़ने को पीछे पड़ जाते हैं। तब एंट्री हुई भैरवा की। ये भी बाउंटी हंटर है। इसको जल्दी से एक मिलियन यूनिट्स कलेक्ट करके कॉम्प्लेक्स के अंदर अपनी जगह फिक्स करनी है, तो ये पैसों के लिए कुछ भी कर सकता है। भैरवा आज तक कोई फाइट नहीं हारा और इसकी फाइट्स एडवांस गैजेट्स की वजह से बहुत कूल लगती है। तो अपना भागा हुआ रिबेल तो इसका फैन है। अब यहाँ पर भैरवा ने अब बाकी बाउंटी हंटर्स के साथ फाइट की और रिबेल को अपने घर पर कैद कर लिया। दूसरी साइड यस्किन के राइट हैंड बानी को जमीन से कुछ न्यू ही मटेरियल मिला है जिसके बारे में इसको कुछ नहीं पता। फिर यस्किन की फीमेल स्लेव्स को दिखाया जाता है। इनमें जो बेबी को जन्म दे सकती है उन पर लैब में एक्सपेरिमेंट चलता रहता है और जो माँ नहीं बन सकती उन्हें बाकियों की सेवा करने को रखा गया है। यहीं पर सुमिति भी है, ये माँ नहीं बन सकती पर इसको माँ बनने वाली फीलिंग चाहिए। मतलब सुमिति चाहती है कि काश इसका बेबी होता। तब एक प्रेग्नेंट लेडी सुमिति को बताती है कि यस्किन को बेबी नहीं चाहिए, अगर बेबी हुआ तो वो उसे जान से मार देगा। यस्किन तो किसी प्रोजेक्ट के का एक्सपेरिमेंट कर रहा है गर्ल्स को प्रेग्नेंट करके। लैब में यस्किन का बनाया फॉर्मूला प्रेग्नेंट गर्ल्स को इंजेक्ट किया जाता है और जब उस प्रेग्नेंट लेडी को 150 डेज कंप्लीट हो जाएंगे तब साइंटिस्ट उस बेबी से एक सीरम निकाल कर यस्किन को देगा। पर प्रॉब्लम है कि किसी भी गर्ल की बॉडी उस फॉर्मूले को 90 डेज से ज़्यादा नहीं रख पाती, बच्चा मर जाता है और गर्ल हमेशा के लिए इनफर्टाइल हो जाती हैं। ऐसी गर्ल्स को वो साइंटिस्ट जिंदा जला देते हैं। आज यस्किन ने कमांडर को प्रोजेक्ट के, के रिजल्ट के साथ मिलने बुलाया हुआ है। अगर कमांडर खाली हाथ गया तो ये मारा जाएगा। लास्ट जिस गर्ल पर ये एक्सपेरिमेंट हुआ था वो 98 डेज तक बेबी कैरी कर पाई थी, तो उसी का सीरम कमांडर और वो साइंटिस्ट यस्किन के पास ले जाते हैं। साइंटिस्ट यस्किन से उसके फॉर्मूले का सीक्रेट पूछने आया है ताकि अपने एक्सपेरिमेंट को बेटर कर पाए। पर जब यस्किन ने वो सीरम खुद की बॉडी को इंजेक्ट किया, इसको समझ आ गया कि साइंटिस्ट यहाँ इसे मारने आया था। यस्किन के अकॉर्डिंग ये लोगों का खुद गॉड बन गया है, उन लोगों का जो गॉड के नाम पर एक दूसरे को मारते रहते थे। इसने सब शांति ही तो ला दी है, बट एक्चुअल में तो यस्किन ने सब कुछ खत्म कर दिया है। अभी यस्किन साइंटिस्ट को भी जान से मार देता है। अब अगेन स्मृति को दिखाया गया, ये फाइव मंथ से प्रेग्नेंट है। लैब में सभी गर्ल्स को सीडिंग किया जाता है बार बार। सुमिति हमेशा इनफर्टाइल गर्ल्स की कैटेगरी में आती थी, पर एक्चुअल में ये प्रेग्नेंट है। ये बात एक और लड़की ने देख ली तो सुमिति उससे रिक्वेस्ट करती है कि इस सीक्रेट को किसी को ना बताए, क्योंकि सुमिति उस बेबी को जन्म देना चाहती है। अगर यस्किन को बेबी का पता चला तो वो बेबी को मार देगा। सुमिति ही पहली लड़की है जिसने उस फॉर्मूले को 150 डेज तक कैरी कर लिया है। ये मिरेकल है कि साइंटिस्ट को अभी तक सुमिति के बेबी का पता ही नहीं चला।
काशी में भैरव उस बागी को अपनी स्टोरी बता रहा है कि कैसे ये पैदा होते ही वॉर की वजह से अनाथ हो गया था। फिर एक कैप्टन ने इसको अपने बेटे के जैसे पालकर बड़ा किया। कैप्टन अच्छा फाइटर था, कॉम्प्लेक्स को कैप्टन से डेंजर लगने लगा था, इसलिए कैप्टन को मारने के लिए उस पर इनाम लगा दिया। तब कैप्टन ने कुछ यूनिट्स के लिए भैरव को बेच दिया। तब से भैरव को किसी पर ट्रस्ट नहीं है, ये हमेशा अपने बारे में सोचता है। वेट, पास्ट में भी कैप्टन इससे पहले कि भैरव को बेच पाता, भैरव को ये बात पता चल गई और इसने कॉम्प्लेक्स वालों को कैप्टन को ही बेच दिया। अब प्रेजेंट में भैरव को रोक्सी प्यार करती है, पर भैरव इस रिलेशन के लिए इतना सीरियस नहीं है। रोक्सी की कॉम्प्लेक्स में जॉब लग गई है तो भैरव भी एक्साइटेड हो गया कॉम्प्लेक्स में जाने को। ये रोक्सी को मक्खन लगाकर उसके साथ अंदर चला गया, बट वहां पर काम करने की बजाय अंदर के वर्ल्ड को एंजॉय करने लगता है। फिर रोबोट्स ने इसको पकड़ लिया और कॉम्प्लेक्स से बाहर निकाल दिया। अंदर सुमिति को एक गार्ड ने पकड़ लिया है। साइंटिस्ट और कमांडर को पता चल गया कि सुमिति फाइव मंथ से प्रेग्नेंट है, तो प्रोजेक्ट के का 150 डेज का टारगेट पूरा हो चुका है। अब साइंटिस्ट सुमिति की बॉडी से सीरम निकालने लगते हैं। तभी एक दूसरी गर्ल ने सुमिति को उस मशीन से बचा लिया और नीचे के रास्ते से बाहर निकालने लगती है। वो लड़की रिबेल है जो कि सालों से कॉम्प्लेक्स में छिप कर रह रही थी ताकि प्रोजेक्ट के के बारे में पता लगा सके। उसने कॉम्प्लेक्स में बहुत सी डेथ देखी पर अपना मिशन नहीं बोली। ये आज तक चुप रही। अभी इसने और रिबेल्स को बुला लिया है ताकि वे सुमिति को सिम्बाला ले जा पाए, पर इस एस्केप में उस रिबेल गर्ल की डेथ हो जाती है। बाहर आने का जो एक ही वे था उसमें भी आग लगी हुई थी। सुमिति को उस आग में मरना सही लगा, ना कि यस्किन का एक्सपेरिमेंट बनना। बट फिर मिरेकल अगेन हुआ और सुमिति को वो आग जला ही नहीं पाई। ये जिंदा आग से चलते हुए बाहर आ गई। इसको वहां से रिबेल्स अपने साथ ले गए। दूसरी साइड रया, वो बच्ची जिसके पास अश्वत्थामा वाली मनी है, वो गार्ड से बचते हुए एक बहुत पुराने से मंदिर में आ जाती है। यहाँ रोबोट रया को मारने ही वाला था, तभी अश्वत्थामा सालों की नींद से जाग गया और रया को बचा लेता है। वो मनी भी चमकने लगती है। तो अश्वत्थामा समझ गया कि इसके बाहर आने का टाइम आ गया है। ये उस मनी को अपने सर पर वापस लगा लेता है और माँ को ढूंढने निकल जाता है। गाइस, जब सुमिति पर एक्सपेरिमेंट हो रहा था तब कॉम्प्लेक्स में एक और वियर्ड चीज हुई थी। वो मेटल जो बनी को जमीन के नीचे से मिला था उसमें एनर्जी आ गई है। कोई भी मशीन उसको टच नहीं कर पा रही थी। ये धनुष था जिसको खुद ब्रह्मा ने बनाया था। जो भी इस धनुष को उठाएगा वो गॉड को भी हरा देगा फाइट में। तो अभी बनी को समझ आ गया कि पुराणों की बात सच होने वाली है, भगवान अगेन जन्म लेने वाले हैं। अगर सुमिति को पकड़कर बेबी का जन्म रोक दिया गया तो अगेन सिक्स थाउजेंड ईयर तक ये नक्षत्र वापस नहीं आएगा। तो ये सुमिति के पीछे भी बाउंटी हंटर्स को लगा देते हैं। वो रिबेल्स जो सुमिति को सिम्बाला ले जा रहे थे उन पर अटैक होना स्टार्ट हो जाता है। यहाँ भी एक रिबेल कायरा ने सुमिति को बचाने को अपनी जान दे दी। तब अश्वत्थामा भी यहीं पर आ जाता है और उन बाउंटी हंटर्स को मारने लगता है।
गाइस, भैरवा भी सुमिति पर लगे इनाम को जीतने को यहाँ आ गया है और अश्वत्थामा से फाइट कर रहा है। भैरवा ने अश्वत्थामा को फाइट में थोड़ा तो परेशान कर दिया था, but at the end Ashwatthama fight जीत जाता है और ये लोग सुमिति के साथ सिम्बाला आ गए। किसी को ट्रस्ट नहीं हो रहा था कि गॉड का जन्म होने वाला है। तब कई सालों के बाद गॉड ने आज बारिश कर दी, जिससे सभी को सेकंड कमिंग पर ट्रस्ट हो गया। उधर भैरवा को कॉम्प्लेक्स से हमेशा के लिए बैन कर दिया गया, क्योंकि भैरवा ने यूनिट्स जीतने को कॉम्प्लेक्स के सोल्जर्स पर ही अटैक कर दिया था। अब भैरवा का ड्रीम टूट चुका है, ये सैड होकर वापस घर जाता है और उस रिबेल को अपनी बातों में फंसाता है कि यहाँ इसका कोई नहीं है, ये आज एक फाइट हार गया है। अब कॉम्प्लेक्स वालों ने भी इसे बैन कर दिया है। फिर भैरव ने उस रिबेल को फ्री कर दिया। ये रिबेल ऑलरेडी भैरव की फाइट्स की कहानियां सुनकर इसका फैन था। अभी भैरव की कंडीशन से इमोशनल हो गया और भैरव को अपने साथ सिम्बाला चलने को बोलता है, क्योंकि वहाँ लोग एक साथ फैमिली के जैसे रहते हैं। यही तो भैरवा का प्लान था। आज तक कोई सिम्बाला जगह को नहीं ढूंढ पाया था, पर अब भैरवा वहाँ जाकर अश्वत्थामा से फाइट करेगा। अब भैरवा अपनी कार को हाई टेक्नोलॉजी से मॉडिफाई कर लेता है ताकि इस बार अश्वत्थामा को हरा पाए। उधर अश्वत्थामा रया को अपनी स्टिक के बारे में बता रहा है कि ये इसके फ्रेंड करण का वेपन है। करण अर्जुन से भी ज्यादा पावरफुल था, पर जब से करण की डेथ हुई है इस वेपन की पावर भी चली गई है। फिर सुमिति सैड है ये सोचकर कि बेबी की वजह से कितने लोगों की जान जा चुकी है और अभी भी सिम्बाला के लोग डेंजर में हैं, पता नहीं और कितनी जाने जाएंगी। तब अश्वत्थामा ने उस होने वाले बेबी की पूरी सच्चाई सुमिति को बताई। अब तक भैरवा उस रिबेल के साथ सिम्बाला आ चुका था। फिर अश्वत्थामा का फेस कॉपी करके सुमिति को साथ ले जाने लगता है। तब अगेन अश्वत्थामा और भैरवा की फाइट हुई। आज भैरवा अपनी कार को एक एडवांस रोबो बनाकर ले आया था, पर फिर भी अश्वत्थामा ने भैरवा को हरा ही दिया था। तभी सिम्बाला पर कॉम्प्लेक्स का कमांडर अपनी आर्मी के साथ अटैक कर देता है। गाइस, एक बाउंटी हंटर ने सुमिति वाली गाड़ी पर लोकेशन ट्रैकर डिवाइस लगा दिया था, जिसकी वजह से कमांडर को इस जगह का पता चल गया। अब सिम्बाला के सभी लोग मारे जा रहे थे। कमांडर ने सुमिति को भी उठा लिया था। तब उसे बचाने को सिम्बाला की माता मरियम ने कमांडर से फाइट की और ये भी मारी गई। कमांडर ने अश्वत्थामा को भी बांधा हुआ था। फिर अगेन मिरेकल हुआ। सिम्बाला में एक ट्री था जिस पर कई सालों के बाद अब जाकर टू लीव्स आई थी। उन टू लीव्स में से एक टूटकर अश्वत्थामा की लाठी पर गिरी और वो लाठी भैरवा के हैंड को टच कर गई। तब एक बिग ट्विस्ट हुआ, उस लाठी में पावर अगेन आ जाती है। भैरवा और कोई नहीं, महाभारत वाला कर्ण है। अब ये अकेले ही कमांडर की आर्मी से फाइट किया और सुमिति को उससे बचा लिया।
बट अगेन ट्विस्ट, भैरवा को वो लाठी छूटते ही कुछ याद ही नहीं रहता। ये तो सुमिति को यस्किन को देने यहाँ से भाग जाता है। अश्वत्थामा भैरवा को नहीं रोक पाया। उधर बनी ने यस्किन को सीरम की एक ड्रॉप लाकर दे दी। ये वही सीरम था जो सुमिति की बॉडी से एक्सपेरिमेंट के टाइम निकाल लिया गया था, पर तब रिबेल ने सुमिति को मशीन से निकाल लिया था। अब बस एक ड्रॉप से ही यस्किन में बहुत ज़्यादा पावर आ जाती है। ये वो ब्रह्मा वाला धनुष भी उठा लेता है और अब सुमिति को लेने खुद जाने लगता है। अब यहीं पर Kalki मूवी का फर्स्ट पार्ट खत्म हो जाता है। आई होप कि आपको मूवी पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। इसके अलावा हमारी एक और फ्री सर्विस है जहाँ पे आप शॉपिंग में भी अच्छा खासा पैसा बचा सकते हो। इसमें बस आप लोगों का ही प्रॉफिट है। इसके बाद एक वीडियो प्ले होगी, उसको एंड तक देखना, आपको सब समझ आ जाएगा।
हे गाइस, ऑनलाइन शॉपिंग तो आप लोग करते ही होंगे, बट अगर वो शॉपिंग और भी ज़्यादा सस्ते में हो जाए, मैंने खुद ये रियलमी का हेयर ड्रायर ओनली 444 रुपीज़ में बुक किया है। इसी के साथ ही साथ इधर आपको smartphone, smart watch, TV, shoes, clothes बहुत ही डिस्काउंटेड प्राइस में मिलेंगे, जो कि लिमिटेड टाइम के लिए आपकी फेवरेट शॉपिंग प्लेटफॉर्म पर आती है, वो हम आपको बताएंगे। सो, ज्वाइन करने के लिए प्ले स्टोर से टेलीग्राम ऐप को डाउनलोड कीजिए। रजिस्टर करने के बाद सर्च करें सेव पैसा, देन ये रहा ग्रुप। अब आप ज्वाइन हो जाइए और ग्रुप में जरूर एक्टिव रहिए लिमिटेड डील्स को ग्रैब करने के लिए। ये डिस्क्रिप्शन के लिंक से भी आप डायरेक्ट ज्वाइन कर सकते हैं। सो, जल्दी ग्रुप ज्वाइन करें और ऑफर्स को ग्रैब करें।